हलो गई नमस्कार स्वागे थाप सभी का आपका अपने चनल बैंकिंग करेंगे पूरा मिरा नाम में सियाद हो है दोस्तों आप IBPS कलर 2022 के एकदाम देने वाले हैं आपका इंडिडेट हैं तो आप सभी के लिए गुड़ने उच है कल अपना IBPS कलर का नोटिपिकेशन आया था उसमें 6000 प्लस वेकेंसी IBPS ने लेकर के आया है बहुत सरे बैंकों में यह ना रहे और नौट रिपोर्टेड है बहुत सरे बैंकों में वेकेंसी जो है जीरो के बराबर है या बहुत कम वेकेंसी है इसको लेकर के दोस्तों All India Bank Employee Association ने एक लेटर इसू किया है और जो Public Sector Bank है SBI को छोड़ करके बाकि जो Other Public Sector Bank है 12,300 अट लिस्ट जो है Clerical Carder का Employee का requirement है इसको लेकर के demand किया है तो दोस्तों आप सभी के लिए Good News है वेकेंसी और इसमें Add होगा और आप सभी को पता है Every Year वेकेंसी Add होता है Last Year की बात करें तो सुरू में वेकेंसी कम आया था लेकिन Final जो Allotment आई थी 12,000 प्लस Candidate का IPP इसने सेलेक्शन लिया था इस बार भी ज्यादा Candidate को IPP सेलेक्शन देगा इसमें बहुत सारे important point mention है इसको एक बार आप पढ़िए का बहुत सारे ऐसे बैंक है thousands of vacancy remain unfilled बहुत सारे बैंकों में वेकेंसी जो है filled नहीं है यहाँ बहुत देख सकते है इस टाप की shortage है यहाँ पर वो mention किया गया है उसके अलावा जो imply का जो daily का work होता है जो stipulated time है working hour है वहाँ पर उनका काम complete नहीं हो पाता है और यह reality है दोस्तों आपके कोई colleagues या आपके कोई जानने वाले अकर बैंक पर work करते हैं तो उसे पुछिए का कितना जो है recruitment करनी ताइए ताकि जो imply का pressure है वो काम हो और इसी को लेकर के imply association of इंडिया ने एक later issue किया है जो आप सभी के लिए काफी अशन यूज है आप सभी के लिए good news है आप सभी का 13,000 प्लस वेकेंसी रहेगा तो आप सब लोग अच्छे से preparation किजिए वेकेंसी और भी बहुत सारे बैकों में add होगा जहां पर inner लिखावर not reported है वहां पर definitely और वेकेंसी आइड होगा और जहां पर वेकेंसी कम है उसमें भी वेकेंसी आइड होगा तो आप लोग मेहनत कीजिए कोई भी डाउट है तो आप लोग कमेंट करके जरूर पुछिए और दोस्तों अपना 930 पीए में जो banking and financial awareness का कलास होता है आप उसको जरूर जोईन कीजिए आप अपने exam में काफी अच्छे score करेंगे more than 90% score आप अपने exam में कर सकते हैं banking and financial awareness जो current इफेर का topic है